हेलो टेडर्स मेरा नाम है शुबम और स्वागत करूँगा आप सभी का हमारे चैनल शुबगदम में दोस्तों इस वीडियो में एक नई टेक्नीक में आपके साथ शेयर करने वाला हो और अगर आप ये वीडियो एंड तक देखते हो तो आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो सिखने को मिलेगा ये मेरी गैरेंटी ठीक है तो यहाँ पर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपको बहुती बड़ा लॉस चालू होता है ठीक है ना मतलब हमारा जो स्टाप लॉस होता है उससे भी नीचे यहाँ पर मार्केट ओपन होता है और उसी की वज़े से हम यहाँ पर बहुत बड़ा लॉस जो है वो फेस कर रहे होते हैं उस समय हमें किस तरह से ट्रेड को मैनेज करना चाहिए और वो जो लॉस हम मिनिमाइज किस तरह से कर सकते ये मेथड मैं आपके साथ में इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ ठीक ह तो अगर ये टेक्निक आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना ना भूले और सबसे पहली बात ये मैंने टेक्निक All Your Village के एक ब्लॉक से पढ़ी थी मैंने प्रिवियस टू दो से तीन साल पहले यहाँ पर मैंने वो एक ब्लॉक पढ़ा था उसकी लिंक मेरे वो शेयर कर सकता हो आपको explain कर सकता हो कि ये मेथड किस तरह से यूज करने ठीक है तो यहाँ पर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हो कि ये मेथड यूज करने है ये मेथड यूज करने है हमें सिर BTSD के लिए swing trade के लिए और ज के नीचे खुल जाए तब हम किस तरह से मैनेज करेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपने किसी स्टॉक में बाइंग की हुई है इन्वेस्टिंग परपेजस के लिए यहाँ पर यह टेकनिक यूज नहीं करने है क्योंकि जब हम इन्वेस्टिंग करते हमारा जो व्यू होता है वो पाच साल, छे साल, दस साल के लिए होता है तो एक छोटा सा गैप डाउन उस परपेक्टिव से हम यहाँ पर देख नहीं सकते है और वाइस अगर गैप डाउन खुलेगा तो आप वहाँ पर आवरेज आउट कर सकते हो क्योंकि आप इन्वेस्टिंग करते हो परटिकुलर स्टॉक में जब उसके फंडामेंटल्स अच्छी हो ठीक है उससे हमारा टेक्निकल्स का कुछ लेना देना नहीं है इस वज़े से यहाँ पर हम सिर्फ BTST स्विं ट्रेड और पुजिशनल ट्रेड के लिए यह मेथड यूज करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते है और और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आप जब भी कोई ट्रेड ले रहे हो यानि के समझ लो BTST ले रहे हो अगले दिन वह गैब डाउन खुले तब वह बहुत लोग क्या करते लॉस यहाँ पर बुक नहीं करते और वही ट्रेड इन्वेस्टिंग के लिए समझ कर उसे होल्ड करने लग जाते तो वह सबसे बड़ी यहाँ पर गलती हो जाती है अगर आप BTST कर लियो तो अगले दिन उस स्टॉक को आपको बेचना ही पड़ेगा अगर आप पुजिशनल ट्रेड कर लियो अगर आपका स्टॉपलस पुजिशनल ट्रेड में ही हो रहा है तो आपको उसको बेचना ही तो क्या करनेगा ठीक है तो सबसे पहले आप फॉर्स्ट पॉंट देख सकते है वेन दस टॉक ओपन मॉनिटर इट्स ट्रेडिंग एक्टिविटी फॉर फुल फाइव मिनिट ठीक है जब भी यहाँ पर मार्केट या फिर पर्टिकुलर स्टॉप गैब डाउन खुलेगा आपकी बाइं यहाँ पर अगले दिन स्टॉक यहाँ पर खुलता है आपको पहले पाच मिनिट सिर्फ यहाँ पर उसकी एक्टिविटी मॉनिटर करनेए मतलब स्टॉक क्या करना चाता है प्राइस क्या कर रही है सिर्फ आपको देखना है ना तो आपको बाई करना है ना ही sell करना है, मतलब जो भी आपकी position है यहाँ पर selling भी नहीं करनी है या फिर average करने के लिए buying भी नहीं करना है ठीक है, सिर्फ आपको 5 minute के लिए वो stock देखना है अभी यहाँ पर वो make क्यों कह रहा हूँ, ठीक है, वो सबसे पहले बात कर लेते तो जब भी market खुलेगा हम हमारे portfolio में बहुत सारा loss देख चुके होंगे, और उसकी वज़े से हमारे mind में fear होता है हमारा mind हमारे control में नहीं होता हम सही decisions नहीं ले सकते जब भी हम, हमारा mind हमारे control में नहीं होगा, और हम decisions लेंगे कोई trading decision लेंगे, तो वो fail जाएगा आपको भी बता है, ठीक है ना, उसी वज़े से five minutes सिर्फ हमें देखना है हमें कुछ buying नहीं करने है, selling नहीं करने है अगर आप selling करोगे तो criteria कहा होता है मैं सबसे पहले आपको बता देता हो कि बहुत सारे जो market makers होते है उनको discount में वो share चाहिए होता है इस वज़े से वो कोई भी news market में चला देंगे उसकी वज़े से अगले दीन market यहाँ पर gap down open हो जागा और यहाँ पर वो buying कर लेगे और आप यहाँ पर selling कर लेगे और price फिर से उपर जाएगा इस वज़े से वो chance आप से miss हो जाता है ठीक है ना कि आप अपने loss को cover कर दे at least आपके stop loss तक आप वो price लेके जाए जो बड़ा loss है वो छोटा loss करें ठीक है ना इसी वज़े से पाच मिनिट सिर्फ आपको देखना है और अगर आपका loss आपके में कहे सकता हूँ कि आपके capacity से बाहर चला गया है तो आपकी पूरी position आप यहाँ पर निकाल दीजिए otherwise मत रखिए अगर बहुती capacity से ही बाहर रहे loss आप कुछ भी नहीं कर से अगर एक तिक भी यहाँ पर से निचा आता है तो आप यहाँ पर afford नहीं कर सकते एसा हम बोलेंगे तो चलेगा ठीक है न तो फिर आपको पूरी position वहाँ पर से निकाल देनी है ठीक है तो first मैंने आपको state बता जी सिर्फ 5 मिनिट हमको market को observe करना है ठीक है second point है आपर after 5 minutes have gone by mark of the days low ठीक है 5 मिनिट होने के बाद में जो भी market का आज के दिन के market का low होगा मतलब मैं अगर आपको simple भाषने समझाने रहो अगर हमने 5 मिनिट का candle stick चार्ट open करके रखा है तो 5 मिनिट पहली जो 5 मिनिट की candle है उसका low हमें यहाँ पर mark करके रखना है मैं आपको यहाँ पर charts पे भी यहाँ पर समझा देता हूँ हम यहाँ पर थोड़ा सा charts पे चलेंगे समझ लीजे यह XYZ कोई भी stock है कल वो यहाँ पर close हुआ था मैंने BTST के लिए इसको यहाँ पर buy किया था यह 5 मिनिट की candle है ठीक है यहाँ पर close हुआ था मैं यहाँ पर मेरा stop loss था अभी वो stop loss के बहुत नीचे open हुआ है मेरे को बहुत बढ़ा loss हुआ है और मुझे इसे control करना है ठीक है तो यह first 5 मिनिट की candle है आज की दिन की तो simple सा हमें इस वाले candle का low जो है वो mark करके रखना है एक horizontal line से यह हमारा second rule है ठीक है इतना simple and clear second rule है अभी third rule क्या है यहाँ पर हम थोड़ा सा देख लेते है sell at least half your stocks if and when the stock breaks below the five minute low ठीक है ना इसका मतलब भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ अगर अगली कोई candle यहाँ पर इस वाले जो five minute का low है इसको break कर देते है मतलब यहाँ पर मान लो इसको break कर देते है तो हमें हमारी यहाँ पर 50% position निकाल देनी है बेच देनी है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यह वाली जो आप समझ लेजे यह थोड़ा सा में आपर से rough कर देता हूँ यह first five minute की candle है इसका जो low है यह हमारे लिए बहुत ही important support का का काम करने वाला या फिर हम के सकते हैं बहुत ही important level का काम करने वाला है next 30 minute के लिए ठीक है next 30 minute के लिए क्यों कि हम सिर्फ 30 minutes के लिए price observe करने वाले यहाँ पर 30 minutes का price action देखकर हमें पता चल जाएगा कि हमें upside में continuation मिल सकता है या फिर downside में continuation मिल सकता है तो यह 5 minutes का जो low है यह 30 minutes तक हमारे लिए बहुत ही important level है ठीक है पर अगर अगली candle इसको break कर देती है या फिर अगली 2-3 candle कोई भी candle हो 30 minutes तक कोई भी candle इसको break कर देती है तो यहाँ पर हमें हमारी 50% position exit कर देंगे सबसे पहली बात 50% position क्यों exit करने है क्योंकि यहाँ पर से हमारे mind पर से बहुत बड़ा burden कम हो जाएगा कि यहाँ पर से और भी नीचे गरेगा तो बहुत loss होगा तो 50% हम loss यहाँ पर minimize कर सकते है मतलब further loss minimize कर सकते है और 50% से हम यहाँ पर hold कर सकते है क्योंकि 30 minutes पर जो low लगेगा 30 minutes होने के बाद में जो low लगेगा वो बहुत important low होगा इस top में ठीक है वो किसे होगा वो भी मैं आपको आगे बताने वालो पर यहाँ पर से आपको पता चल गया है कि यह first 5 minute का जो low है अगर वो break होगा तब हमें 50% quantity यहाँ पर से निकाल देनी है अगर नहीं break होगा तो नहीं मिकरेंगे ठीक है यहाँ पर वो second वाला scenario भी थोड़ा सा discuss कर लेते अगर यह जो हमारा first 5 minute का candle समझ लेते यह यहाँ पर नहीं break होता है तो हम यहाँ पर 100% quantity hold करेंगे अगर यह break होता है तब यहाँ पर हम 50% quantity बेच देंगे ठीक है अभी यहाँ पर से next point पर चलते है यहाँ पर से next point पर after 30 minutes of trading mark the days low again ठीक है अभी यहाँ पर हम कह सकते कि 30 minutes होने के बाद में क्या तो यह 5 minutes की candle है ठीक है अगर समझ लो price यहाँ पर से ही नीचे चली गई एक candle दो गई तीन यहाँ पर 4th candle यहाँ पर 5th candle और यहाँ पर 6th candle ठीक है 5 minutes के 6 candles है यहाँ ठीक है तो हमें simple सा 30 minutes के बाद में जो भी day का लो होगा उसको mark करना है तो मैं यहाँ पर यह वाला day का लो है यह candle से नीचे आए और उपर गए यहाँ पर 1st 30 minutes कंप्लिट हो गए और यहाँ पर मैंने day का लो यहाँ पर mark कर लिया है otherwise मैं अगर आपको simple भाषा में बतना चाओ तो आप 30 minutes time frame की candles open करो और 1st 30 minute candle का जो low होगा वो simple सा horizontal mark से यहाँ पर horizontal line से आपको mark करना है ठीक है इस वाले scenario में क्या हो सकता है कि price समझ लो यही पर consolidate कर दे आपने 5 minute का candle इसने 5 minute के candle का low इसने break नहीं गया 1st candle, 2nd candle, 3rd, 4th, 5th और यह यहाँ पर 6th candle तो इस वाले condition में यही जो low होगा वो 30 minute का low होगा ठीक है और यह जो low होगा यह यहाँ पर 30 minute का low होगा अभी यह जो low होगा यहाँ पर से invalid हो जाएगा क्यूंकि price नहीं यहाँ पर इसको break कर दिया यहाँ पर इसे break नहीं किया यह थोड़ा सा समझने के लिए crucial point है पर मैं आपको आसान भाचान में बतना चाहता हो आप यहाँ पर मैं 5 minute की candle यूज कर रहा हो आप 30 minute की candle यूज करो और first 30 minute के candle का low आपको mark करके रखना है ठीक है अगर यह 5 minute का यहाँ पर break करता है तो हमें 50% quantity बेच देनी है 50% quantity hold करनी है अगर यहाँ पर 5 minute का candle जो है का low जो है वो अगर break नहीं करता तो हमें यहाँ पर पूरी quantity यहाँ पर hold करके रखनी है यह हुआ हमारा यहाँ पर simple सा root अभी यहाँ पर से next चलते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं Sell all your stocks if and when the stock breaks below the 30 minute low यह भी points एक दम simple है आप यहाँ पर देख सकते यहाँ पर हमने 2 conditions यहाँ पर discuss की थी कि first condition में यहाँ पर 5 minute के candle का low जो है वो break हो गया है यहाँ पर यहाँ पर यह वाली level जो है वो important support है यह वाली level जो है important support है अगर यहाँ पर से समझ लिजे यहाँ पर से कोई candle हमारे 30 minute का जो low है ये break कर दियते हैं तो यहाँ पर से मैं 100% quantity बेच दूँगा यहाँ पर मैंने 50% बेची है यहाँ पर मैंने जो 50% में hold कर रहा था वो भी बेच दूँगा 100% position में यहाँ पर अपना clear कर दूँगा क्योंकि जब भी अपने first 30 minute का low price break करती है तो हो सकता है बहुत ज़्यादा probability होती है कि यहाँ पर से price 2-3 दिनों के लिए further ये downside में ही गिरती रहे इसी वज़े से यहाँ पर हमें हमारा loss book करना चाहिए हमें यहाँ पर accept करना चाहिए कि market ने हमें wrong पूँग कर दिया है इस वाले लोगो तो हमें simple सा पूरी quantity इस वाले यहाँ पर हमने 50% बेच नहीं थी यहाँ पर हमने 50% बीच थी यहाँ पर हम 100% होल कर रहे तो यहाँ पर मैं 100% quantity बेच दूंगा ठीक है क्योंकि यहाँ पर से नीचे भी गिर सकता है पर अगर यहाँ पर हम और एक point है आपर discuss कर लेते है आप यहाँ पर देखिए if not breaks use the trailing stop loss method यह important point है ठीक है और अगर यहाँ पर break नहीं करता मतलब मैं यहाँ पर से बोलना क्या चोता हो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हो कि समझ ले यह जो low है यहाँ पर break नहीं होता अगर price यही पर से उपर भागने लग जाती है कुछ इस तो simple सा में stop loss trail करते हुए जाओंगा अभी 5 minute के time frame में किस तरह से stop loss trail करना है उसके उपर मैंने video बना के रखा यहाँ पर i button पर वो video आ रहा होगा आप वहाँ पर दबा कर देख सकते हो ठीक है पर यहाँ पर आपको stop loss trail करके आपको अपना maximum loss जो है वो cover करने को देखना है और जहाँ पर आपका trailing stop loss hit हो जाएगा आप वहाँ पर से निकल सकते हो इतनी simple सी method आपको यहाँ पर मैंने बता दिये सारे scenarios and conditions आपको यहाँ पर बता दिये अगर आप समझ लो आप यहाँ पर देख लीजे मैं इसी वज़े से यह दो scenarios आपके साथ में discuss कर रहा हूँ यहाँ प यहाँ पर से यह stock जो है वो उपर जाने लगा इस वज़े से यहाँ पर हम 50% position hold कर रहें यह 50% position अगर उपर जाने लगेगी उतना हमारा loss जो हे वो cover होता रहेगा और यह जो step है में यहाँ पर use करता रहा हूँ बहुत ही अच्छे से use होती है जहाँ जहाँ पर बड़े gap downs हुए हम छोटे gap down के बारे में नहीं बात कर रहे हैं कि हमारा stop loss के नीचे price job open होती है तब आप थोड़ा से वो chart open कर लेना यह थोड़ा सा back test कर लेना और आपको मुझे वीडियो के नीचे comment में आके बताना है यह strategy हम कह सकते कि किस थरा से work होती है ठीक है ना बहुत ही मेनत से बना रहा हूँ वीडियो प्लीज इस वीडियो को like करना ना भूलिएगा और यहाँ पर हम कुछ charts discuss कर लेते हैं मैंने यहाँ पर जील में इस तरीके की technique यूज करी थी आपको पता होगा थोड़ा सा मैं charts के उपर चलते हो charts पर आपको यहाँ पर discuss करता हूँ ठीक है हाँ तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते कि यह TCS का 5 minute का chart है TCS बहुत ही अच्छे uptrend में चल रहा था ठीक है और यहाँ पर आप देख सकते कि TCS में लगबख 5% का gap down हुआ था यह बहुत ही recently का chart है हम के सकते कि history का यह पर past का chart नहीं उठाया है यह अभी का है आप यहाँ पर देख सकते कि यह 11th of October का chart है अभी यहाँ पर simple सा क्या होगा यह जो gap down हुआ था वो quarterly results की वज़े से हुआ था और समझ लो कोई trader है उसने previous analysis करके रखिये और उसे लगता है कि यहाँ पर quarterly results अगले दिन TCS के बहुत ही अच्छे आने वाले उस वज़े से वो यहाँ पर buying कर लेता है यह समझ कर कि अगले दिन यहाँ पर TCS अपने results डिकलर कर देगा और market gap down, sorry gap up open होगा और वो अपना profit book कर लेगा पर यहाँ पर stock market है कुछ भी हो सकता यहाँ पर TCS के results उतने अच्छे नहीं आए उसी वज़े से यहाँ पर 5% का gap down हुआ आप यहाँ पर clearly देख सकते हैं यहाँ पर 5% का gap down हुआ और इस वाले condition में हम किस तरह से trade को manage कर सकते उसके बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले तो simple सा देख सकते हैं कि market यहाँ पर close होने के बाद में market ने यहाँ पर opening दी और यह 5 minute का chart है और यह first 5 minute के candle का low है ठीक है न तो यहाँ पर हम यह वाली जो line है वो यहाँ पर mark करके रखेंगे पर आप थोड़ा सा देखिए अगले ही candle ने इस वाले 5 minute के candle का low break कर दिया तो उसे क्या करना चाहिए यहाँ पर आप exactly देख सकते हैं कि यहाँ पर अपनी 50% quantity बेच देने चाहिए 50% ही hold करनी है ठीक है next 5 minute के candle ने यह वाला लो लगाया यह third candle, fourth candle, fifth candle और यह sixth candle sixth candle तक हमारे यहाँ पर 30 minute हो गए अभी 30 minute हो गए मतलब यहाँ पर first 30 minute का low कौन सा है यह वाली जो second 5 minute के candle ने लो लगाया था वो simple सा में यहाँ पर mark करूँगा और जैसे जैसे price उपर जाएगी मैं अपना stop loss ट्रेल करूँगा किस तरह से stop loss ट्रेल करना है मैंने आपको बता दिया है वो वीडियो मैंने बना के रखा है तो उपर जाकर थोड़ा सा यहाँ पर देखिए price जो है वो double top बना रही है और यहाँ पर हमें exit हो जाना है यहाँ पर price open हुई थी हम यहाँ पर exit हो रहे इसका मतलब बहुत ही अच्छा exit है वो otherwise आप यहाँ पर देख सकते कि price यहाँ पर से नीचे ही गिरती चली गई जब यह first 30 minute candle का low break हुआ आप देख सकते कि price यहाँ पर से नीचे ही गिर रही है और यह loss से हम बच सकते थे हमने position यहाँ पर काटी है ठीक है ना यहाँ पर नहीं काटी यहाँ पर काटी है इसी वज़े से हमने यहाँ पर चलो यहाँ पर से हमारा loss तो यहाँ पर हम manage नहीं कर पाए हम यहाँ पर loss recover नहीं कर पाए पर यहाँ पर हम कह सकते कि हमने अच्छे जगा पर exit किया जहाँ पर minimum loss हो सकता था ठीक है ना minimum इस वाले condition में minimum otherwise आप यहाँ पर देख सकते होल्ड करते तो बहुत ही वो stock नीचे चला गया तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम manage कर सकते हैं अभी अगले चार्ट के उपर चलते हैं अगले चार्ट में मैंने यहाँ पर trade भी किया था और वो trade इसी technique से manage किया था अगर आपको पता होगा जिल जो है वो अच्छे से uptrend में बढ़ रहा था यहाँ पर trend line का आप यहाँ पर देख सकते हैं कि clearly breakout हो चुका था और जिल उस समय directly gap up हो रहा था 5% से 6% से यहाँ पर gap up हो रहा था इसी वज़े से जिल में मैंने यहाँ पर buying की हुई थी BTST के लिए ठीक ना जिल में मैंने यहाँ पर buying की हुई थी BTST के लिए यह सोचके कि यहाँ पर trend line का भी फौरी bullish flag का भी pattern का भी breakout हो चुका है यहाँ पर थोड़ा सा inverse head and shoulder pattern भी बन रहा है और price यहाँ पर gap up खुल सकती है जिसी gap up खुले कि मैं BTST कर रहा हूँ यहाँ पर मैं अपना profit book कर लूँगा पर अगले दिन आप यहाँ पर देख सकती है कि market है कुछ भी हो सकता है यहाँ पर लगबग 5% का gap down open हुआ यह मैंने trade लिया हुआ था यहाँ पर 5% का gap down हुआ यह first candle यहाँ पर इस तरीके से बनी तो यहाँ पर मैं किस तरह से trade को manage करूँगा मैं simple सा क्या करूँगा first 5 minute के candle का low जो है वो यहाँ पर simple सा इस तरीके से mark कर लूँगा तो आप simple सा देख सकते कि price यहाँ पर से उपर गई यहाँ पर first, second, third, fourth, fourth, sixth यहाँ पर sixth candle बनी और sixth candle यहाँ पर बनी इसका मतलब मेरा जो important level रहेगा वो यही रहेगा क्यूंकि first 5 minute के candle का low यहाँ पर break नहीं हुआ है ठीके न, यहाँ पर हमारा 30 minute period complete हो गया उसके बाद में price ने consolidate करते करते हैं मेरा buying price यह था मेरे buying price के ऊपर price निकल गई इसका मतलब यहाँ पर मेरा loss तो छोड़ो otherwise में यहाँ पर profit बना लेता आप यहाँ पर देख सकते कि 5% का gap down होने के बाद भी अगर आप इस तरीके से एक plan wise इसको hold कर रहे हो इसे नहीं कि आप blindly hold कर रहे हो चले उपर जाएगा तो जाएगा नहीं जाएगा तो जाएगा हम यहाँ पर plan बना रहे होप नहीं रख रहे हि कि यहाँ पर से ऊपर जाएगा हम एक plan बना रहे अगर इसके नीचे जाएगा तो मैं 50% काटंगा इसके नीचे जाएगा तो मैं 100% काटूँगा अगर ये break नहीं करेगा तो मैं इसको hold करूँगा plan बना रहे और plan के accordingly हम यहाँ पर trade कर रहे और इसे ही हमें trading करना चाहिए वहती अच्छा back tested method है इसी वजह से मैं आपके साथ में share कर रहा हूँ मैं use भी करता हूँ और मैं फिर भी आपको सजेट करूँगा कि थोड़ा सा back test कर लिजे इससे आपको ही फाइदा होगा ठीक है तो होप है कि आपको पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा अगर वीडियो समझ में आया तो प्लीज यार इस वीडियो को like कर दीजे आपके friends के साथ trading community साथ share कर दीजे और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe भी कर दीजे तो आज के वीडियो में इतना ही रखते है Thank you very much